नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर यूपी में सभी दल चुनावी मोड में हैं। आज भी यूपी में बड़ी हलचल है। सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज जौनपुर, गोंडा और काशी के दौरे पर हैं। सीएम योगी आदित्यनाथ दो दिवसीय दौरे पर 27 नवंबर यानी कि आज वाराणसी जा रहे हैं। सीएम योगी 27 नवंबर को चार जिलों के दौरे पर हैं। सीएम वाराणसी circuit house में रात्रि विश्राम करेंगे। 28 नवंबर को सीएम का देवरिया और गोरखपुर का दौरा है। सीएम दौरे की शुरुआत में एयरपोर्ट पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को रिसीव करेंगे। इसके बाद उनके साथ जौनपुर में कार्यक्रम में शामिल होंगे। जौनपुर की सभा पूरी होने के बाद सीएम वाराणसी circuit house पहुंचेंगे। cm yogi adityanath circuit house में जनप्रतिनिधियों और अधिकारियों के साथ बैठक भी करेंगे। तो चुनावी मोड में सीएम योगी आदित्यनाथ भी चल रहे हैं और इसी के चलते वो दो दिवसीय दौरे पर वाराणसी में रहेंगे। उससे पहले भी उनके आज कई कार्यक्रम हैं और सीएम के कई कार्यक्रमों को देखते हुए सारी तैयारियां भी पूरी हो चुकी हैं। तो सीएम योगी जौनपुर, गोंडा और काशी के दौरे पर है। सीएम योगी आदित्यनाथ दो दिवसीय दौरे पर यानी 27 नवंबर आज चार जिलों के दौरे पर रहेंगे। वाराणसी circuit house में रात्रि विश्राम करेंगे। 28 नवंबर को सीएम का देवरिया और गोरखपुर का भी दौरा है। सीएम दौरे की शुरुआत में एयरपोर्ट पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को रिसीव करेंगे और इसके बाद उनके साथ जौनपुर में कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। जौनपुर की सभा पूरी होने के बाद सीएम वाराणसी circuit house जाएंगे और ये तो लाजमी है कि जब सीएम योगी आदित्यनाथ कहीं जाएंगे तो कोई ना कोई सौगात जरूर देंगे। तो काशी को भी एक बड़ी सौगात मिलने वाली है और अब ये वक्त बताएगा कि वो कौन सी सौगात है जो सीएम योगी आदित्यनाथ जनता को देने वाले हैं। लगातार चुनावी मोड में चल रही हैं सभी पार्टियां और जैसा कि उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी अलग-अलग जिलों का दौरा करते हुए नजर आ रहे हैं। एक दिन में उनके कई दौरे होते हैं और वो दौरे लगातार इस ओर इशारा कर रहे हैं कि चुनाव नजदीक है और उससे पहले ही अगर सत्ता परिवर्तन होता है तो उससे पहले भी जनता को कई सौगातें देकर जाना चाहते हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। तो जनता को खुश करने की पूरी कोशिश की जा रही है, जनता के हितों में काम करने का जैसे संकल्प लिया गया था उसको पूरी करने की कोशिश की जा रही है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर यूपी में सभी दल चुनावी मोड में है और आज भी यूपी में बड़ी हलचल है। हलचल इसलिए है क्योंकि सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज जौनपुर, गोंडा और काशी के दौरे पर हैं।
इस, इसके साथ ही सीएम कल भी दौरों पर रहेंगे और साथ ही उनके राजनाथ सिंह भी मौजूद रहेंगे। 27 नवंबर यानी कि आज वाराणसी जा रहे हैं, शाम को वाराणसी के लिए रवाना होंगे और हमारे साथ इस खबर पे ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता नितिन जुड़ चुके हैं। तो नितिन, क्या कुछ कार्यक्रम है आज सीएम योगी आदित्यनाथ के?
नाथ इस वक्त बिल्कुल उत्तर प्रदेश के विकास को लेकर सजग हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में विधानसभा का चुनाव करीब है और ऐसे में बीजेपी जानती है कि जो खोई हुई ज़मीन है उस ज़मीन को अगर पाना है, क्योंकि जो जनाधार है वो कहीं ना कहीं समस्याओं भरा हुआ है और जो जनता है वो नाराज़ है, कुछ कार्यकर्ता कुछ नेता भी नाराज़ हैं, तो उनको मनाने के लिए जो योजनाएं हैं उन योजनाओं को क्रियान्वयन में लाना, ज़मीन पर उतारना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज आज क्या कल से ही वो उत्तर प्रदेश के अयोध्या, बलरामपुर, गोंडा, जौनपुर, वाराणसी इन जगहों के दौरे पर निकले हुए हैं। 28 तारीख को वो वापस लखनऊ आएंगे और इन तीन दिनों में वो अलग अलग जो ज़िले हैं उनके दौरे करने वाले हैं। और उसमें अगर हम आपको बताएं तो मुख्यमंत्री शुक्रवार को रामनगरी अयोध्या में एक सामूहिक विवाह समारोह में भी शिरकत करने पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने 500 से अधिक जोड़ों को आशीर्वाद दिया था और उनके कार्यक्रम में, उनके शादी समारोह में वो पहुंचे हुए थे, जो कि सामूहिक विवाह का कार्यक्रम था।
जी
इसके बाद मुख्यमंत्री आज सुबह सुबह की बात बताई जाए तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शक्तिपीठ देवी पाटन मंदिर पहुंचे हैं, जो कि बलरामपुर में है, और वहां पर उन्होंने महंत महेंद्र नाथ योगी के श्रद्धांजलि समारोह में भी शिरकत करी है और वहां पर उन्होंने उनको श्रद्धांजलि दी है।
जी
इसके अलावा अगर 27 नवंबर की बात करी जाए, क्योंकि जिस तरह से देखा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा का चुनाव करीब है, तो ऐसे में कुछ योजनाएं जो हैं जो किसानों को लाभान्वित करा सकती हैं, जो जनता को लाभान्वित करा सकती है, अब उन पर भी फोकस करना बहुत जरूरी है सत्ता दल के लिए। तो एक तरफ जहां कल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अयोध्या में सामूहिक विवाह कार्यक्रम में मौजूद थे, उसके अलावा कुछ धार्मिक कार्यक्रम में आज सुबेरे वो मौजूद थे, पुण्यतिथि के कार्यक्रम में पहुंचे हुए थे।
जी
उसके बाद अब विकास कार्यक्रमों की बात करी जाए, क्योंकि 27 नवंबर और गोंडा का दौरा है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का, राजधानी लखनऊ से सटा हुआ है गोंडा, तो ऐसे में वहां पर कानून व्यवस्था को लेकर समीक्षा बैठक होने वाली है। इसके अलावा मिर्जापुर में एशिया के जो सबसे बड़े डिस्टिलरी प्लांट जो है उसका भी शुभारंभ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से करा जाएगा।
जी
मिर्जापुर में जो चीनी मिल है उसके करीब 450 करोड़ रुपए की लागत से छह महीने में एक एथेनॉल प्लांट भी बनाया गया है, जिसका उद्घाटन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से किया जाएगा, जो कि 30 हेक्टेयर भूमि में बना हुआ है और इसमें करीब साठ हजार किसानों को लाभ पहुंचाया जाएगा। कोविड के समय पर जो एथेनॉल था उसका इस्तेमाल बहुत ज्यादा गन्ना किसानों की तरफ से आ, सरकार को मुहैया कराया गया था, क्योंकि उसी एथेनॉल से बताया जा रहा था कि जो सैनिटाइजर था वो आ, बड़े पैमाने पर उत्तर प्रदेश में बनाया गया था।
जी बिल्कुल।
और ऐसे में अब उम्मीद यही जताई जा रही कि आने वाले दिनों में भी आ, इसकी जो जो भरपाई है वो सरकार की तरफ से सही तरीके से की जाएगी।
इसके अलावा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज शाम को ही बनारस के दौरे पर भी जाने वाले हैं। बनारस में वो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का स्वागत करेंगे और उसके बाद वहां पर जो अधिकारी हैं, जो पदाधिकारी हैं, उनके साथ बैठक करने वाले हैं। काशी विश्वनाथ मंदिर में भी वो दर्शन पूजन करेंगे और सत्ताईस नवंबर को ही भाजपा की जो काशी क्षेत्र का जो बूथ सम्मेलन है उसको भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ संबोधित करने वाले हैं।
जी
तो ये सारे कुछ प्रमुख कार्यक्रम हैं। उसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ गोरखपुर के लिए रवाना होंगे और अट्ठाईस तारीख की शाम को वो राजधानी लखनऊ पहुंचेंगे।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी देने के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता नितिन जुड़े थे, जिन्होंने हमें सीएम योगी आदित्यनाथ के पूरे जो कार्यक्रम है उसकी जानकारी दी, कहाँ कहाँ दौरे पर रहेंगे और क्या कुछ जनता को सौगात देंगे, सभी अपडेट दी हमें। आपको बता दें कि वाराणसी circuit house में समीक्षा बैठक करेंगे। कई ऐसे कार्य हैं जो अभी भी रुके हुए हैं या फिर जो अभी चल रहे हैं काम, कब तक पूरे होंगे, सभी चीजों की समीक्षा करने के बाद ही सीएम योगी आदित्यनाथ लखनऊ वापस आएंगे। तो दौरों पर चल रहे हैं। आपको बता दें कि चुनावी माहौल है और ऐसे में कई सौगातें दी जा रही हैं जनता को और जनता के हित में काम करने की पूरी कोशिश की जा रही है। वहीं हरदोई की संडीला विधानसभा के अतरौली के पास झाबर मैदान में समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो अखिलेश यादव और सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के सुप्रीमो ओम प्रकाश राजभर संयुक्त रूप से एक विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे। दोनों नेता महाराजा सलहिय सिंह अर्कवंशी के पंद्रहवें मूर्ति स्थापना कार्यक्रम में सम्मिलित होंगे। सपा के एमएलसी डॉक्टर राजपाल कश्यप ने ये कहा कि समाजवादी पार्टी और सुभाषपा की ये साझा रैली ऐतिहासिक होगी। हरदोई की सभी आठ सीटों पर सपा की न सिर्फ जीत सुनिश्चित कराएंगे बल्कि बीजेपी की जमानत जब्त कराई जाएगी, क्योंकि जनता बीजेपी से परेशान है। भागीदारी संकल्प मोर्चा की रैली होगी, ओपी राजभर की अध्यक्षता में इस रैली को किया जाएगा। तो संयुक्त रूप से रैली की जा रही है, जहां राजभर भी होंगे, अखिलेश भी होंगे, तो दोनों की साझेदारी के साथ इस रैली को कराया जा रहा है, जहां छोटे-छोटे दलों के साथ गठबंधन करते हुए नजर आ रहे हैं सपा अध्यक्ष। तो इसको देखते हुए ये कहा जा रहा है कि बीजेपी को हटाने के लिए साम दाम दंड भेद अपनाने को तैयार है अखिलेश, क्योंकि चुनाव आ गया है, चाहे एक तरफ सीएम योगी आदित्यनाथ कई जिलों के दौरे पर है और यहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो अखिलेश हर छोटी बड़ी पार्टी के साथ गठबंधन करने को तैयार नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि प्रसपा से भी गठबंधन की बात कही गई है, कई दलों के साथ गठबंधन कर लिया गया है और अभी जैसे कि बीते दिन खबर आई थी कि ओवैसी की तरफ से भी प्रस्ताव आया है कि गठबंधन की बात कही गई है, तो तमाम छोटी बड़ी पार्टियों के साथ गठबंधन करने को अखिलेश नजर आ रहे हैं। कुछ भी करके बीजेपी को हटाना चाहते हैं और अपनी पार्टी को लाना चाहते हैं। और हमारे साथ इस खबर पे ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता नितिन जुड़े हुए हैं। नितिन, जिस तरह से चुनावी माहौल दिख रहा है, एक तरफ बीजेपी दूसरी तरफ सपा, तो क्या लगता है क्या कुछ देखने को मिलेगा इस बार के चुनाव में?
देखिए, उत्तर प्रदेश का चुनाव बहुत ही अहम चुनाव होता है और लगभग सभी राजनीतिक दल जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में जिसने अपनी सत्ता को बना लिया, जिसने सत्ता काबिज खुद की करवा ली, तो वो उसके लिए केंद्र का जो रास्ता होता है वो काफ़ी आसान हो जाता है। बीते दिनों उत्तर प्रदेश में जो विधानसभा का चुनाव 2017 में हुआ था, बीजेपी ने 325 सीट जीती थी और उसके बाद केंद्र की जो उनकी लड़ाई थी वो काफ़ी आसान हो गई थी और उसमें कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश का पूरा पश्चिम या मध्य, ये सारे जो हिस्से थे वो बहुत प्रमुख थे, क्योंकि इन सभी जगहों से बीजेपी को बम्पर वोट मिला था।
बिल्कुल
ऐसे में एक बार बीजेपी फिर जानती है कि अगर हम कोशिश कर लें, हम प्रयास कर लें, तो शायद उस ग्राफ को फिर से दोहराया जा सकता है, लेकिन बहुत मुश्किल है क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी भी कहीं ना कहीं लोगों के अंदर देखी जा रही है। कुछ गलत फैसले भी सरकार की तरफ से लिए गए हैं जिनसे जनता नाराज है, कुछ कार्यकर्ता, कुछ नेता भी नाराज हैं, कुछ का टिकट कटना है। तो ऐसे में इन सबको एक तरफ करके इन समस्याओं के साथ विपक्षी दल सरकार को घेरने की पूरी तैयारी में है और उसी का नजरिया है कि समाजवादी पार्टी इसमें सबसे टॉप पर इस वक्त दिखाई दे रही है, क्योंकि अखिलेश यादव जो राजनीतिक चालें चल रहे हैं वो कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए समस्याएं भरी हो रही हैं। बीजेपी के पुराने साथी ओम प्रकाश राजभर मंत्री रहे हैं सरकार में, उन्होंने पार्टी छोड़ दी, उन्होंने इस्तीफा दे दिया और चुनाव से महज आ, कुछ समय पहले वो समाजवादी पार्टी के साथ हो, हो लिए हैं। अब आज भी उनकी एक बड़ी रैली होनी है हरदोई में। तो ये कहीं ना कहीं साबित करता है कि अखिलेश यादव का जो मास्टर प्लान है वो अभी भी लगातार जारी है और इसी का ही नजरिया है कि उत्तर प्रदेश में कुछ और जो राजनीतिक दल, छोटे-छोटे राजनीतिक दल हैं, वो भी कहीं ना कहीं अखिलेश के साथ, समाजवादी पार्टी के साथ जाने को तैयार हैं, आतुर हैं।
जी, नितिन, अखिलेश और ओम प्रकाश राजभर जब संयुक्त रूप से रैली करेंगे तो इसका बीजेपी पर कितना असर पड़ेगा?
देखिए, असर बहुत पड़ेगा क्योंकि ओम प्रकाश राजभर की बात करी जाए तो राजभर वोट बैंक उत्तर प्रदेश के जो पूरब का हिस्सा है, कई सारी प्रमुख सीटें हैं, 8-9 प्रमुख सीटें हैं जहां पर राजभर वोट बैंक और निषाद वोट बैंक, ये सारा जो वोट बैंक है वो बहुत अहम वोट बैंक माना जाता है और कहा जाता है कि ये लोग जिस भी पाले में वोट कर देते हैं उस, उसको वहां से विधानसभा का विधायक नियुक्त किया जा सकता है उस प्रत्याशी को। तो ऐसे में हरदोई की अगर बात करी जाए तो हरदोई में बीजेपी का अच्छा खासा जनाधार रहा है 2017 के चुनाव में, लेकिन इस बार देखना ये होगा क्योंकि ओम प्रकाश राजभर हैं, इसके अलावा कई और संजय सिंह जैसे बड़े नाम अखिलेश यादव के साथ जुड़ गए हैं, महान दल के संजय सिंह हैं, इसके अलावा और भी कई सारे राजनीतिक दल हैं जो लगातार अखिलेश यादव के साथ जा रहे हैं।
जी।
इसके अलावा अगर हम देखें तो भाजपा की पूर्व सांसद रही हैं सावित्रीबाई फूले, उनके साथ भी कल एक रैली अखिलेश यादव ने की है। तो ऐसे में अलग-अलग क्षेत्रों से जो प्रमुख नेता हैं जिन्होंने उत्तर प्रदेश में या तो देश में सांसदी के चुनाव जीते हैं या फिर विधायकी के चुनाव उत्तर प्रदेश में जीते हैं और उन्होंने अब अपनी पार्टी, अपना दल बना करके सत्ता दल को आंख दिखानी शुरू कर दी है। तो ऐसे लोगों को इकट्ठा करके समाजवादी पार्टी अपने साथ रख रही है और अपनी जो ताकत है वो मजबूत कर रही है। इसके पहले अगर मैं बताऊं तो कुछ दिनों पहले बलिया में भी एक रैली में अखिलेश यादव पहुंचे हुए थे, जहां माफ कीजिएगा मऊ में एक, एक रैली में अखिलेश यादव पहुंचे हुए थे, जहां पर ओम प्रकाश राजभर और जो समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता थे वो इतनी बड़ी भीड़, इतनी बड़ी संख्या वहां पर थी, जिससे ये साफ साबित हो रहा था कि पूरा का पूरा जो राजभर वोट बैंक है, जो ओबीसी वोट बैंक है, वो इस बार समाजवादी पार्टी के खाते में गिरेगा।
जी।
और हरदोई में भी इस वक्त इस वक्त जो रैली होगी उसमें यही देखने को मिल सकता है, क्योंकि वहां पर भी ओबीसी वोट बैंक की जो संख्या है, जो एससी वोट बैंक की संख्या है, वो ज्यादा है और वो कहीं ना कहीं बीजेपी के हाथों से खिसकता हुआ नजर आ रहा है।
जी नितिन, जिस तरह से बीते दिन ये खबर सामने आई थी कि एआईएमआईएम के एक नेता ने प्रस्ताव भेजा है सपा के पास गठबंधन का, तो क्या सपा इस प्रस्ताव को स्वीकार करेगी? बीजेपी को हटाने के लिए क्या गठबंधन कर सकती है ओवैसी की पार्टी के साथ?
देखिए, ओवैसी हो गए या संजय सिंह हो गए, आम आदमी पार्टी वाले लगातार समाजवादी पार्टी से अपना गठबंधन चाहते हैं और बीते दिनों संजय सिंह मुलायम सिंह यादव के जन्मदिन पर उनके आवास भी पहुंचे थे। उसके अगले दिन वो अखिलेश यादव से मुलाकात करने पहुंचे और उन्होंने कहीं ना कहीं गठबंधन को लेकर बातें कही थी, लेकिन अभी तक कुछ सही तरीके से बात नहीं बन पाई है।
जी।
ये जो छोटी छोटी पार्टियां थी शिखा उत्तर प्रदेश में, जिसमें ओम प्रकाश राजभर की बात कर लें, सुभाषपा की या फिर प्रसपा की बात कर लें, एआईएम की बात कर लें, ये सारे लोगों ने मिलकर एक भागीदारी संकल्प मोर्चा बनाया था। लेकिन जब से ओम प्रकाश राजभर अलग हुए हैं तो ये जो छोटी छोटी पार्टियां हैं ये नया ठिकाना ढूंढ रही हैं, उसमें आम आदमी पार्टी भी शामिल है और उनको कहीं ना कहीं ज्यादातर को अखिलेश यादव में अपना घर दिख गया है और अखिलेश यादव की तरफ वो लोग हो लिए हैं।
जी।
एआईएम के लिए समस्या ये है कि वो उत्तर प्रदेश की राजनीति को समझ नहीं पाए।
जी।
ओवैसी ओवैसी की बात करी जाए तो हैदराबाद से सांसद हैं, कई बार जीते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में किस तरह से लोग वोट देते हैं, क्या राजनीतिक परिदृश्य है, जमीन क्या होती है, वो कहीं ना कहीं समझ नहीं पाए।
जी।
और इस वक्त हाल ये है कि वो ओवैसी को कोई भी छूने को तैयार नहीं है, कोई भी पूछने को तैयार नहीं है। बीते दिनों उनके राष्ट्रीय प्रवक्ता या फिर उत्तर प्रदेश के जो प्रभारी हैं असीम वकार, उन्होंने मीडिया के जरिए प्रस्ताव भेजा था अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी को कि हम गठबंधन करना चाहते हैं, हमारे साथ आ लीजिए। लेकिन समाजवादी पार्टी के नेताओं का ये कहना है कि मीडिया के थ्रू किसी प्रकार का कोई गठबंधन नहीं होता है, अगर उन्हें गठबंधन करना है तो हमारे पास आए, हमसे बैठकर बात करें और उसके बाद उसके आगे की रणनीति तय करी जा सकती है।
बिल्कुल।
लेकिन ओवैसी या फिर एआईएम की बात करें तो उनका साफ तौर पर इस बात पर डिगे हुए हैं वो लोग कि हमें अगर सत्ता में आना है, अगर हम अगर सत्ता में आते हैं तो हमें डिप्टी सीएम मुस्लिम चेहरा चाहिए। ये उनकी एक प्रमुख शर्त है जिस पर कहीं ना कहीं कोई भी राजनीतिक दल तैयार नहीं हो रहा है और कोई भी एआईएम को अपने साथ लेना नहीं चाहता है।
नितिन, क्या बीजेपी को सत्ता से हटाना इतना मुश्किल है कि सभी पार्टियां एक होने को तैयार है? इससे पहले भी ये कोशिश करी गई थी लेकिन ऐसा कुछ सफलता हाथ नहीं लगी थी, तो क्या इस बार सफलता हाथ लगेगी?
देखिए, इसके पहले जो चुनाव हुआ था वो लोकसभा का चुनाव था और उसमें अखिलेश यादव, मायावती एक साथ हुए थे, कई और राजनीतिक दल अलग अलग प्रदेशों में गठबंधन करके साथ चुनाव लड़े थे, लेकिन बीजेपी का काफ़ी कुछ नुकसान नहीं पहुंचा पाए थे वो लोग।
जी। बिल्कुल।
हालांकि इसके पहले जो लोकसभा का चुनाव था उससे कम सीटें ज़रूर आई थी बीजेपी की, लेकिन सरकार में एक बार फिर से वो आ गए थे। उत्तर प्रदेश का चुनाव कहीं ना कहीं कई मायनों में अलग तरीके का होता है शिखा, क्योंकि 403 विधानसभा की सीटें हैं और एक बहुत बड़ा प्रदेश है और इसमें ये देखा जाता है कि अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग समस्याएं हैं लोगों की। कहीं पर किसानों की समस्याएं, कहीं बेरोजगारी की समस्या, कहीं गरीबी, कहीं बिजली, कहीं पानी, कहीं सड़क, कई सारी समस्याएं हैं लोगों की। तो ऐसे में इन समस्याओं पर ही जनता जो है यहाँ की वोट देती है। लेकिन 2017 2019 में देखा जाए तो कहीं ना कहीं जात धर्म के नाम पर लोगों ने वोट दिया था और इस बार भी बीजेपी जानती है कि उसको कब कौन सा ट्रम्प कार्ड खेलना है और वो पूरी तरह से इसकी तैयारी में लगी भी हुई है और लगातार शिलान्यास के कार्यक्रम, लगातार कई सारे प्रमुख कार्यक्रम जो है उत्तर प्रदेश में चल रहे हैं, उद्घाटन समारोह चल रहे हैं और कहीं ना कहीं बीच बीच में जिन्ना, राम जी, ये सारे मुद्दे भी उठाए जा रहे हैं। तो बीजेपी जानती है कि कहाँ पर कैसे खेलना है, कैसे जनता के पाले में खुद को सजाना है और फिर उनका वोट लेना है। लेकिन विपक्षी दल भी ये जान रहे हैं कि उत्तर प्रदेश का चुनाव कई मायनों में अलग तरीके से होता है और जब जनता यहाँ की मूड बना लेती है तो वो कहीं ना कहीं विकास को दरकिनार करते हुए भी वोट दे देती है।
जी।
अगर विकास के नाम पर वोट देती तो मायावती ने यमुना एक्सप्रेसवे बनाया था, कई सारा और काम किया था राजधानी लखनऊ में, वो सत्ता में नहीं आई।
जी
अखिलेश यादव ने आगरा एक्सप्रेसवे बनवाया, एकाना स्टेडियम जैसी जो चीज़ें हैं वो उनकी तरफ से दी गई, लेकिन वो सत्ता में नहीं आए। और अगर योगी आदित्यनाथ की सरकार, बीजेपी की सरकार ये जानती है कि उन्हें सत्ता में आना है तो कुछ और नया तरीका करना पड़ेगा जनता के बीच जाने का, कुछ लोकप्रियता और बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि अगर पूर्वांचल एक्सप्रेसवे या अन्य चीज़ों के नाम पर वोट मांगा जाएगा तो शायद ऐसा ना हो कि इतिहास फिर से खुद को दोहरा दे। लेकिन बीजेपी पूरी तरह से फुल प्रूफ तैयारी में है और वो जानती है कि कैसे जनता के बीच जाना है, कौन-कौन से मुद्दे हैं जो विपक्ष की कमजोरियां हैं, उन कमजोरियों के बारे में बताने और सत्ता में आने की पूरी कोशिश जो है बीजेपी की तरफ से की जा रही है।
बिल्कुल।
और विपक्षी दल ये जानते हैं कि अगर हम एक साथ आ जाएंगे तो छोटे-छोटे दलों का जो अलग-अलग जगहों पर वोट बैंक है वो अगर एक साथ मिल जाएगा तो इससे फायदा विपक्षियों को होगा।
नितिन, जिस तरह से चुनावी माहौल है, सीएम योगी एक दिन में कई कई जिलों के दौरे कर रहे हैं। जी बिल्कुल। नितिन, जिस तरह से सीएम योगी आदित्यनाथ जनता के बीच में बने हुए हैं और बीजेपी अपने बड़े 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 नेताओं को जमीनी स्तर पर उतारते हुए नजर आते हैं।
शिखा, आपकी आवाज मुझे नहीं मिल रही है।
आपको मेरी आवाज आ रही है?
शिखा, आपकी आवाज मुझे नहीं मिल रही है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए।
फोन।
इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता नितिन जुड़े थे। तो सही बात है कि इस बार का जो यूपी चुनाव होना है वो आसान नहीं होगा। हालांकि सत्ता पलट करने के लिए जो रणनीति बनाई जा रही है बाकी दलों के द्वारा, तो उसको देखते हुए ये कह सकते हैं कि इतना आसान भी नहीं होगा यूपी का 2022 का चुनाव। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए प्राइम टीवी के साथ।
न हिंदू में हूँ, न मुसलमान में हूँ, मैं हिंदुस्तान हूँ, हर इंसान में मैं हूँ। हिमालय पर्वत।
आपका पसंदीदा न्यूज चैनल प्राइम टीवी अभी तक आप देख रहे थे जियो टीवी एमएक्स प्लेयर पर और अब ये आ गया है नेट विजन के चैनल नंबर 241 पर।
राजधानी से लेकर हर तहसील तक, जनता की समस्या से राजनीति तक, आपकी आवाज को धार देते हैं हम। बात भ्रष्टाचार की हो या बढ़ते अपराध की, सच दिखाने का रखते हैं दम, क्योंकि प्राइम टीवी है हम।
राजनीति से लेकर खेल के मैदान तक, हॉलीवुड से लेकर बॉलीवुड तक, अंतर्राष्ट्रीय खबरों से लेकर व्यापार तक, ऐसी खबरें जिन पर है हमारी पैनी नजर। पल पल बदलती देश और दुनिया की सौ बड़ी खबरें देखिए हमारे खास कार्यक्रम प्राइम शतक के साथ।
कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, गुजरात से लेकर अरुणाचल तक, सत्ता के गलियारों से खेल के मैदानों तक, नहीं छूटती कोई खबर। सबसे सटीक, सबसे दमदार, सिर्फ प्राइम टीवी पर।
न हिंदू में हूँ, न मुसलमान में हूँ, मैं हिंदुस्तान हूँ, हर इंसान में मैं हूँ। हिमालय पर्वत जैसा विशाल, गंगा सा अविरल मैं हूँ। सुबह की प्रार्थना में हूँ, शाम की आजान में हूँ, रविशंकर की सितार की आवाज में हूँ, बिस्मिल्लाह की शहनाई की गूंज में हूँ, हमीद की दहाड़ में हूँ, भगत के बलिदान में भी मैं हूँ, नवरातों के व्रत में हूँ, रोजे और रमजान में मैं हूँ, हाँ पूरे हिंदुस्तान में मैं हूँ।
क्रिप्टो लेना है but don't know how to buy it? It's simple. With register on torrentexchange.org and complete the KYC, you can get 5000 Shiba coin. Refer your friends and get 10,000 Shiba coin. Torrentexchange.org, India's best trading platform. TorrentX है तो सेफ है।
नमस्कार, प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम प्राइम पब्लिक और सरकार में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अनुष्का सिंह। उत्तर प्रदेश 2022 विधानसभा चुनाव नजदीक आता जा रहा है। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं, ऐसे में जनता को रिझाने के लिए नेताओं ने अपनी कमर कस ली है। चाहे वो पीएम हो, सीएम हो या विपक्षी दल के कद्दावर नेता, सभी दलों ने अपनी अपनी तैयारियां पूरी कर ली है। दौरे किए जा रहे हैं, वादे किए जा रहे हैं, हर प्रकार से जनता को रिझाने का कार्य किया जा रहा है। पर ऐसे में जनता का क्या मूड है, जनता किसके पक्ष में वोट देने वाली है और जनता के बीच कौन सा ऐसा नेता है जो अपनी छाप छोड़ने में कामयाब रहा है, ये जानने के लिए प्राइम टीवी की टीम इस वक्त उत्तर प्रदेश के सभी जिलों की तरफ मोर्चा कर चुकी है। हमारे सभी संवाददाता इस वक्त जनता के बीच पहुंचकर उनकी राय को जान रहे हैं और इसी बीच हमारी जो टीम है वो दौरे करते हुए अलग-अलग जिलों में पहुंची और लगातार हम आपको कवरेज दिखा रहे हैं, जहां पर आपको जनता के बीच क्या कुछ इस वक्त मुद्दे हैं, जनता के क्या कुछ सवाल हैं, क-, जनता किसको अपना नेता चुनने जा रही है, इसको लेकर भी हम आपको रिपोर्ट लगातार दिखाते रहते हैं। और इसी का एक नया एपिसोड लेकर हम आपके सामने एक बार फिर हाजिर हो चुके हैं। तो देखिए प्राइम टीवी की यह खास रिपोर्ट।
आज हम आए हुए हैं तहसील दातागंज विधानसभा में। देखिए जो आगामी चुनाव की तैयारी हो रही है और सब प्रत्याशी मैदान में आ चुके हैं। देखना ये है कि किसकी सरकार बनती है और किसका होगा राज तिलक। आइए हम जानते हैं एक बात से। क्या नाम है आपका?
अनुज शर्मा।
अच्छा, आप ये जो खोखा चला रहे हैं, इसमें आपकी जो महंगाई होती जा रही है, इसमें आप क्या कहेंगे?
इसमें मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ।
आप आने वाले 2000 विधानसभा चुनाव में किसकी सरकार चाहते हैं?
बीजेपी की।
बीजेपी की। ऐसा।